Welcome to Launchpad Education, my name is Sumit. इस वीडियो में हम Sher-E-Punjab Maharaja Ranjit Singh की बायोग्राफी, उनकी सारी हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। Sher-E-Punjab Maharaja Ranjit Singh ने Punjab एरिया में एक ऐसा एम्पायर एस्टैब्लिश किया था जिसके साथ उस टाइम के सबसे पावरफुल ब्रिटिश साम्राज्य, ब्रिटिश एम्पायर ने भी अच्छे रिश्ते रखना ही सही समझा। They never attacked this empire till Maharaja Ranjit Singh he was alive. Maharaja Ranjit Singh की डेथ के बाद ही ब्रिटेन उनके Punjab एम्पायर को कैप्चर कर सका। सो ये कहानी महाराजा रणजीत सिंह के बारे में है, कैसे वो सत्ता में आए, कैसे उन्होंने कश्मीर से लेके Punjab सतलुज नदी तक अपने इस एम्पायर को एस्टैब्लिश कर लिया। We are going to discuss his complete history in this video, तो हम स्टार्ट करेंगे। हेलो एवरीवन, कोविड नाइनटीन पैंडमिक और लॉकडाउन्स की वजह से बहुत सारे इंडियन फैमिलीज इमोशनली, फाइनेंशियली सफ़र कर रही हैं। ऐसे टाइम में if you have this dream of becoming an IAS और आईपीएस ऑफिसर, तो हर फैमिली लाखों रुपए नहीं स्पेंड कर सकती। So as an education venture we are trying to start an initiative जिसमें हम ऐसी सभी फैमिलीज को सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे। From the safety and comfort of your home you can grab this opportunity, and if you are preparing for 2023 और 2024 UPSC attempt, you can register on the link given below. इस लिंक पर आपको सबसे पहले ये क्या इनिशिएटिव है इसके बारे में हम जानकारी देंगे। We are going to announce about this initiative on our social media platforms as well. Telegram channel Launchpad Education पर भी हम इसकी अनाउंसमेंट करेंगे। लेकिन if you are the registered student using the link below in the description of this video, तो आपको सबसे पहले ये मौका मिलेगा। And if there are limited seats you can grab this opportunity on first come first serve basis. तो अगर आप आईएएस की तैयारी करने का प्लान कर रहे हो लेकिन फाइनेंशियल ट्रबल्स की वजह से आप स्टार्ट नहीं कर पा रहे, तो आपको इस लिंक पर रजिस्टर करना है। And these are not going to be big fake marketing slogans. Whatever we are going to promise हम वो डिलीवर करेंगे। And we will make sure that lack of money आपकी तैयारी ना करने का बहाना ना बन पाए। By seeing a recent event, Pakistan के लाहौर में एक Sher-E-Punjab Maharaja Ranjit Singh जी का एक ब्रॉन्ज बुत लगा हुआ है और इस पे कॉन्स्टेंटली रेगुलरली अटैक्स होते रहते हैं। अभी रिसेंटली पाकिस्तान के Punjab की कैपिटल जो है लाहौर, वहां पे दोबारा से ये अटैक हुआ और इस मूर्ति को दोबारा से तोड़ दिया गया। उसके कारण भी हम देखेंगे, उसके, उसके ऊपर इंडिया ने क्या बयान दिया है और पाकिस्तान के मिनिस्टर्स ने क्या बोला है, विल सी दैट। ये वो ब्रॉन्ज इक्वेस्ट्रियन मूर्ति है, वो घुड़सवारी करते हुए यहाँ पे देखे जा रहे हैं Maharaja Ranjit Singh. To not miss such current affairs and other important GK, General studies videos for your government exam, subscribe to this channel and PDF इन सभी वीडियोस का आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल Launchpad Education से। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हो to get more updates about the content that we are producing for you for your exams. So हम देखेंगे क्या इंसिडेंट हुआ है। ये 9 फुट टॉल जो ब्रॉन्ज स्टैचू था महाराजा रणजीत सिंह का, जो सिख पंजाब एम्पायर के फाउंडर थे, उसको दोबारा से वेंडलाइज कर दिया गया। और ये जो व्यक्ति था ये एक far right wing Islamist party Tehreek Labbaik से था। तो right wing party that means वो, अ, काफ़ी कंजर्वेटिव फंडामेंटल रिलीजियस व्यक्ति रहा होगा, और क्योंकि इस्लाम के अंदर मूर्तियां लगाना अच्छा नहीं माना जाता, और दूसरा एक सिख राजा की मूर्ति, तो ये एक बड़ा कारण है कि बार-बार कोई ना कोई ऐसा ही राइट विंग इस्लामिस्ट व्यक्ति लाहौर में लगी इस मूर्ति को तोड़ देता है, उसको वैंडलाइज कर देता है। और ऐसे ही एक व्यक्ति ने उनकी जो लेफ्ट आर्म थी वो तोड़ दी और फिर वहां के लोगों ने उसे हटा लिया। जो पाकिस्तान के फेडरल सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्टर हैं for information and broadcasting Fawad Chaudhry, उन्होंने क्या स्टेटमेंट दी? He said that shameful that this bunch of illiterates are really dangerous for Pakistan's image in the world. But the reality is कि पाकिस्तान में ऐसे bunch of illiterates काफ़ी ज़्यादा हैं। अभी कुछ दिन पहले ही वहाँ के एक मंदिर के ऊपर अटैक हो गया था एंड नो डाउट पाकिस्तान की जो इमेज दुनिया के अंदर ख़राब हो रही है उसका कारण यही सोच है, यही मानसिकता है, this lack of civilization among these people. Then Pakistan की जो सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है उन्होंने बयान दिया, they said that we strongly condemn the act of damaging the statue of Maharaja Ranjit Singh by a misguided individual. अब सिखिज्म पाकिस्तान, अफगानिस्तान इन रीजन्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सिखिज्म के रूट्स, जो सिख गुरु थे वो यहाँ पे विजिट कर चुके थे, यहाँ पे उनके जन्म हुए थे। इन दो कंट्रीज में सिखिज्म बहुत ज़रूरी है एंड अनफॉर्चुनेटली सिख धर्म के लोगों को काफ़ी पर्सिक्यूशन सहनी पड़ी है काफ़ी रिसेंट ईयर्स में from these two countries, and specially जब भी तालिबान रूल में आ जाता है अफगानिस्तान के अंदर, और पाकिस्तान में भी ऐसे एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके हैं because of the way they organize their country after independence and partition of India and Pakistan. तो वहाँ की जो सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी थी उन्होंने भी इस, अ, इशू के ऊपर अपनी नाराज़गी जताई। इंडियन गवर्नमेंट ने क्या बोला? इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का बयान आया and they are saying that such attacks on the cultural heritage of minority communities in Pakistan highlights the growing intolerance, असहनशीलता पाकिस्तान की जो माइनॉरिटीज के प्रति पाकिस्तान की लार्जर पॉपुलेशन में है, and lack of respect for the minority communities in Pakistani society. और पाकिस्तानी स्टेट कंप्लीटली फेल हो चुकी है अपनी ड्यूटी निभाने में to prevent such attacks, and they requested the Pakistani government to ensure safety, security and well-being of minority communities in Pakistan.
तो अब भी जब अफगानिस्तान के अंदर भी सिखिज्म या फिर कोई माइनॉरिटीज़ किसी दुख में होती हैं या पाकिस्तान के अंदर होती हैं, दे कम इनटू इंडिया और इंडियन गवर्नमेंट इन कंट्रीज को रिक्वेस्ट ही कर सकती है and that is what Ministry of External Affairs did. India ने कहा कि ऐसे incidents of violence against minority communities, including attacks on their places of worship, their cultural heritage, as well as their private property are increasing at an alarming rate. तो इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जब ऐसे बयान देती है तो वो सारी दुनिया में हाईलाइट होते हैं। तो पाकिस्तान के ऊपर भी ऐसा एक इंटरनेशनल प्रेशर बनता है that they should start behaving like a civilized state. Indian government ने कहा कि अभी 12 दिन पहले ही जब ये मूर्ति तोड़ी गई थी, उसे 12 दिन पहले ही एक भीड़ ने एक हिंदू मंदिर के को अटैक कर दिया था in Rahim Yar Khan area of Pakistan. So ये कुछ अटैक्स हैं। अब maharaja ranjit singh के ऊपर ये तीसरा अटैक था उनकी मूर्ति के ऊपर। सो हम देखेंगे maharaja ranjit singh कौन थे और उनके ऊपर अटैक होने के कारण तो हमने देख लिए, but they are not justified. जब हम maharaja ranjit singh की कहानी पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा that he was a very tolerant, very secular person. उनकी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर हर धर्म के लोग थे। तो कौन थे maharaja ranjit singh, जिन्हें हम शेर-ए-पंजाब, पंजाब का शेर के नाम से भी जानते हैं। इनका जन्म हुआ था 1780, 1780 में। इनके पिताजी थे सरदार महासिंह सुकरचकिया एंड मदर वाज सरदारनी राज कौर। तो सुकरचकिया बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है यहाँ पे। सुकरचकिया इनकी मिसल भी थी। पंजाब की हिस्ट्री में और sikh history में जब गुरु गोबिंद सिंह जी नहीं रहे, उनकी असैसिनेशन हो गई नांदेड़ महाराष्ट्र में, उसके बाद उन्होंने इस मुगल ऑपरेशन के खिलाफ जो जंग थी उस समय पे चल रही थी, उसकी कमान दे दी थी बाबा बंदा सिंह बहादुर के हाथ में। देन बाबा बंदा सिंह बहादुर ने कुछ एरियाज को कैप्चर किया, उन्होंने अपना एक रूल एस्टैब्लिश करने की कोशिश की, लेकिन मुगल्स ने उनको भी मार दिया। एंड आफ्टर दैट जो सिख मिलिशिया था वो 12 मिसलों में बट गया। उन्होंने 12 मिसलें बना ली ताकि जो भी इन्वेजन्स हो रही थी नॉर्थ वेस्ट से, अब्दाली की, नादिर शाह की, कॉन्स्टेंटली इन एम्पायर से वहां पे इन्वेजन्स हो रही थी पंजाब रीजन में, तो 12 मिसलें बना ली गई कि जब भी जरूरत पड़ेगी ये सभी एक साथ आके इस ऑपरेशन को, इन इन्वेजन्स को काउंटर कर पाएंगे, और अदरवाइज ये 12 मिसलें अपने अपने इलाके में अपनी एडमिनिस्ट्रेशन बना के जैसे वो रूल करना चाहते हैं वैसे करेंगे। उनमें से एक मिसल थी सुकरचकिया मिसल, और सुकरचकिया मिसल में पैदा हुए रणजीत सिंह। लेकिन जब ये पैदा हुए इनका नाम था बुद्ध सिंह। बुद्ध सिंह इनका जन्म लेने के बाद जो नाम रखा गया था वो था। एंड आफ्टर दैट इनके पिताजी ने एक जंग जीती, उसके बाद अपने बेटे का नाम उन्होंने चेंज कर दिया और रणजीत सिंह रख दिया।
रणजीत मीन्स रण में जीतना, बैटल में जीतना। सो रणजीत सिंह इनका नाम हो गया। एंड सुकरचकिया मिसल जो थी, इसके फाउंडर कौन थे? उनका नाम था बुड्ढा सिंह। सो बुड्ढा सिंह सुकरचकिया मिसल के फाउंडर थे। बुद्ध सिंह इनके बचपन का नाम था। और मिसल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम्स में ये पूछी जाती है, खासकर Punjab के जो एग्जाम्स होते हैं। और sikh history से क्वेश्चंस आपको upsc के भी प्रीलिम्स में दिख चुके हैं, so it can be expected specially when it is in the current. Next thing, he lost his sight. जब ये, अ, बच्चे थे तो इनको स्मॉल पॉक्स हो गया था और उस समय इनकी लेफ्ट आँख उसकी रोशनी चली गई थी। इनकी स्किन पे भी उसके साइंस, स्मॉल पॉक्स के साइंस सारी उम्र रहे थे। Then he was 12 when his father died. तो इनके पिताजी की जब डेथ हो गई, जो सुकरचकिया मिसल के लीडर थे, तो पिताजी नहीं रहे हैं तो 12 साल के रणजीत सिंह अब लीडर हैं सुकरचकिया मिसल के। maharaja ranjit singh ने 1799 में लाहौर पे कब्जा कर लिया था। लाहौर के लोग बहुत तंग परेशान थे और maharaja ranjit singh बचपन से ही दिखा रहे थे that he is a very capable person, he is a very able administrator as well, he, he is very strong person. इनके ऊपर कुछ, अ, असैसिनेशन अटेम्प्ट्स हुए थे और जिसने इनको असैसिनेट करने की कोशिश की थी, इन्होंने उन्हें भी मार दिया था at a very young age. तो 1799 में जो हिंदू मुस्लिम सिख एलीट थी लाहौर शहर की, उन्होंने ही रणजीत सिंह को इनवाइट किया टू रूल दिस सिटी। उसके बाद इन्होंने जब अपना रूल इस्टेब्लिश करना स्टार्ट किया तो इन्होंने सिक्के भी मिंट करवाए सिख गुरुओं के नाम पे। Then he proclaimed himself as Maharaja. 1799 में इन्होंने लाहौर शहर पे कब्जा किया था 1801, जब इनकी एज थी 21 साल। इन्होंने अपने आप को Punjab रीजन का महाराजा घोषित कर दिया। इसके बाद इन्होंने बहुत सारे एरियाज को कैप्चर किया, लाइक अमृतसर, झंग, कसूर, सियालकोट, कांगड़ा, अटोक, मुल्तान, कश्मीर, पेशावर। तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान से लेके कश्मीर तक के एरियाज, हिमाचल में सारी ये टेरिटरीज उन्होंने कैप्चर कर ली। और ये Punjab उस समय का था। 1839 जब maharaja ranjit singh की डेथ हो गई, उस समय ये सिख एम्पायर था। You can see ये जो बाउंड्री है दैट इज सतलुज नदी। तो एक एग्रीमेंट होगा जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, उसके तहत सतलुज नदी को ब्रिटेन और सिख एम्पायर की बाउंड्री मान ली गई थी, बिकॉज ब्रिटेन भी नहीं चाहता था कि हम maharaja ranjit singh के साथ कोई भी पंगे लें। तो ये बाउंड्री जब एस्टैब्लिश हो गई, आफ्टर दैट ये डिसाइड हो गया कि आप हमारी साइड नहीं आओगे, हम आपकी साइड नहीं जाएँगे, ताकि यहाँ पे स्टेबिलिटी बनी रहे। बिकॉज उस समय पे ब्रिटेन के बहुत सारे और भी दुश्मन थे, they were trying to capture many areas. And you can also see that this Sikh empire, it reaches till Afghanistan as well. Peshawar एक बड़ा शहर था उस समय का। सो ये सारा Punjab का रीजन था, सतलुज नदी तक ये था, ये आपको याद रखना है। So this was Sikh empire और द खालसा सरकार। It is written here in Punjabi, Khalsa सरकार।
बट ये सिख एम्पायर ऐसा नहीं था एडमिनिस्ट्रेशन में सिर्फ सिख हिस्सा लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं था। अब लाहौर जब कैप्चर किया उस समय पे लाहौर एक बहुत बड़ा शहर था, लेकिन maharaja ranjit singh जब यहाँ पे आए हैं उस समय लाहौर बहुत दुख में था। रीजन उसका क्या था? Repeated assaults from bands of Afghan raiders. Afghan जो रूलर्स थे, रेडर्स थे, दुर्रानी एम्पायर के जो राजा थे, अहमद शाह हो गया, अहमद शाह अब्दाली, देन नादिर शाह, ये रेगुलरली कॉन्स्टेंटली रेड्स कर रहे थे इंडिया के ऊपर। और वो कहाँ से रेड करेंगे? Punjab रीजन से करेंगे। तो Punjab के लोग बहुत दुखी थे, लाहौर के लोग बहुत तंग परेशान थे एंड सिख ग्रुप्स भी आपस में लड़ना शुरू कर चुके थे। जो बारह मिसलें हमने बात की थी, they were also fighting with each other. So this region was very weak because of the infighting among the Sikh groups as well. So उस समय पर लाहौर से, लाहौर के लोगों से बहुत ज़्यादा टैक्सेस भी लिए जाते थे एंड ऐसे में रंजीत सिंह पीस और सिक्योरिटी लेके आए। तो रंजीत सिंह ने लीडरशिप ली कि अब से कोई भी रेडर आएगा तो उससे मुकाबला रंजीत सिंह करेंगे एंड उन्होंने ही इस रीजन को पीस भी दिया। एंड इसके बाद इकोनॉमिक और कल्चरल रिवाइवल भी रंजीत सिंह की वजह से हुआ। वो भी हम देखेंगे कैसे वो गुरुद्वारों को, मंदिरों को डोनेशन देते हैं, कंस्ट्रक्शन करवाते हैं उनकी। So cultural revival and obviously जब स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी आ जाएगी तो इकोनॉमिक रिवाइवल भी यहाँ पे होना स्टार्ट हो गया। इन्होंने डिफरेंट सिख मिसलों को डिफरेंट तरीकों से जीतना स्टार्ट किया। For example by diplomacy, by war, by matrimonial alliances. तो कुछ सिख मिसलों के साथ उन्होंने डिप्लोमेटिक नेगोशिएशंस के बाद उन्होंने समझौता किया। कुछ सिख मिसलों की बेटियों से उनकी शादी हो गई। तो ऐसे करते करते, या फिर अगर कोई नहीं माना बाय मैट्रिमोनियल अलायंस और डिप्लोमेसी, तो उसके साथ इन्होंने लड़ाई करके भी सभी सिख मिसलों के ऊपर अपना कब्जा जताया। एंड फ्रॉम वन मिसल्स लीडर, एक मिसल के लीडर थे, अब ये सारी मिसलों के लीडर हो गए हैं, अब ये सारे Punjab के लीडर हो गए हैं। एंड आफ्टर दैट हमने देखा जब ये इन्होंने अपने आप को महाराजा घोषित कर लिया 1801 के अंदर, उसके बाद उन्होंने बहुत सारी टेरिटरीज को भी कैप्चर करना स्टार्ट कर दिया। इन्होंने काफ़ी बार शादी की, बहुत सारी इनकी वाइफ्स थी, he is known for that. और एक ऐसा भी इंसिडेंट है कि इन्होंने एक मुस्लिम नाचने वाली जो लड़की थी उससे शादी कर ली थी और फिर अकाल तख्त, जो सिखों का सबसे बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव प्लेटफॉर्म है जहां से सिख धर्म के लिए सभी ज़रूरी फैसले लिए जाते हैं, वहां पे बुला के रंजीत सिंह को पनिश भी किया गया था और इन्होंने ह्यूमिलिटी के साथ उस पनिशमेंट को एक्सेप्ट भी किया। देन आफ्टर 1801 जो इन्होंने एम्पायर एस्टैब्लिश किया वो सिर्फ सिखों का एम्पायर नहीं था, उसमें कंप्लीट रिलीजियस टॉलरेंस थी। जैसे आज Punjab की सोसाइटी में it is known for the भाईचारा, वैसे ही रिलीजियस टॉलरेंस उस समय पर भी थी। इनके जो सबसे टॉप मिनिस्टर्स थे, finance ministers, prime ministers, they were not Sikhs. कोई मुस्लिम था, कोई डोगरा था। सो सिखों को और बाकी सभी कम्युनिटीज को एक समान ट्रीटमेंट मिलती थी। And he was a very tolerant leader. इन्होंने लाहौर फोर्ट को भी रिपेयर करवाया। तो एक फोर्ट जो मुगलों ने बनाया था, it was built by Akbar and then after that उसको और कुछ उसमें एडिशंस करवाई गई थी बाय शाहजहां एंड औरंगजेब। उसके रिपेयर के लिए भी इन्होंने पैसा दिया एंड उसके आसपास इन्होंने एक दीवार बना ली एंड इस फोर्ट को अपने रेजिडेंस के लिए इन्होंने यूज करना स्टार्ट कर दिया। So that was about the Lahore Fort. Now he is remembered for his secular values and his appointment of several Hindu and Muslim ministers. और इन्हीं चीज़ों के लिए, इस ग्रेटनेस के लिए कि इन्होंने, अ, ब्रिटिश जब सारा इंडिया कैप्चर कर रहे थे तो Punjab को नहीं कैप्चर कर सके। Punjab के साथ वो ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप साइन कर रहे थे because they knew it it will be very difficult to capture Punjab when Maharaja Ranjit Singh is there. तो इन सभी चीज़ों के लिए, उनकी सेकुलर tolerant वैल्यूज़ के लिए, कल्चर को जो उन्होंने कंट्रीब्यूट किया, रिलीजन के लिए जो उन्होंने कंट्रीब्यूशन की है, इन सभी चीज़ों की वजह से आज सारा Punjab, चाहे वो पाकिस्तान वाला हिस्सा हो चाहे वो हिंदुस्तान वाला हिस्सा हो, सारा Punjab it identifies Maharaja with the identity of Punjab. जैसे ही Punjab की कल्चरल, मॉरल और रिलीजियस वैल्यूज़ हैं, सिमिलर वैल्यूज़ हैं महाराजा रंजीत सिंह के सिख एम्पायर की, तो आज भी बड़ी रिस्पेक्ट के साथ उस एम्पायर को याद किया जाता है। Punjab की सोसाइटी में ऐसा, अ, डिस्कस किया जाता है कि लास्ट जो हमारे सबसे ग्रेट महाराजा थे वो महाराजा रंजीत सिंह शेर Punjab थे। अब इन्होंने एक सुनहरी मस्जिद, ये एग्जाम्पल्स हैं उनके बड़े दिल की, सुनहरी मस्जिद थी लाहौर के अंदर, जिसको मस्जिद को गुरुद्वारा बना लिया गया था बाय सम सिख मिलिशियाज। तो उन्होंने वो गुरुद्वारे को वापस मस्जिद बनवा के मुसलमानों के हाथ में दिया और उसकी रेनोवेशन के लिए उन्होंने फंडिंग भी दी। And then he aided the construction of two of the most important gurudwaras of Sikhs, Takht Sri Patna Sahib and Takht Sri Hazur Sahib. तो सिख धर्म के अंदर पांच तख्त हैं, पांच सबसे ज़रूरी गुरुद्वारे हैं जहाँ पे खालसा पंथ की स्थापना हुई थी, जहाँ पे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई थी, जैसे दरबार साहिब is there, जिसको हम गोल्डन टेम्पल भी बुलाते हैं। तख्त श्री पटना साहिब ये पटना में है, बिहार में, जहाँ पे गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था। देन तख्त श्री हजूर साहिब ये नांदेड़ में है, जहाँ पे मैंने आपको बताया कि गुरु गोविंद सिंह जी के लास्ट जो दिन थे वो तख्त श्री हजूर साहिब में ही थे। तो इसकी कंस्ट्रक्शन भी महाराजा रंजीत सिंह ने करवाई। Then he donated to Golden Temple as well, और not only the Sikh temples, इन्होंने ज्वालामुखी टेम्पल, बनारस के मंदिरों और भी बड़े सारे कांगड़ा के मंदिरों के लिए भी इन्होंने डोनेशंस दी। इन मंदिरों की भी रेनोवेशन के लिए इन्होंने सपोर्ट किया, because he was the king of all the subjects. ये सभी धर्मों के राजा थे और ये सिर्फ एक धर्म के राजा नहीं थे।
Then some treaties, important treaties sign हुई विद द ब्रिटिशर्स। एक ट्रीटी साइन हुई ब्रिटिशर्स के साथ 1806 में, और इससे क्या डिसाइड हुआ, maharaja ranjit singh ने डिसाइड किया आफ्टर दिस ट्रीटी कि जो मराठा फोर्स है, मराठास Punjab में थे उस समय, Marathas they were threatening the British empire at some point of time, तो मराठास Punjab से निकाल दिए जाएँगे जिन्होंने Punjab के अंदर रिफ्यूज ले रखी थी। ऐसा एक, ऐसी एक ट्रीटी साइन हुई between British and maharaja ranjit singh. Then 1809, 1809 में ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन होती है with the British, a very important treaty. ये बहुत हिस्टोरिकल ट्रीटी थी for the British as well as for the Sikh empire, for maharaja ranjit singh as well. इससे सतलुज रिवर को बाउंड्री मान लिया गया between British empire and the Sikh empire. अब ये एक तो स्टेबिलिटी तो प्रोवाइड करता है दोनों को, they both don't have to focus on both sides of the border. तो maharaja ranjit singh अपने वेस्टर्न साइड पे जहां से कांस्टेंट रेड्स हो रही थी उस पे फोकस कर सकते थे, बिकॉज ईस्टर्न साइड पे तो बाउंड्री हो गई सेटल। लेकिन इससे जो maharaja ranjit singh की एम्बिशन थी कि सभी जो सिख टेरिटरीज हैं दिल्ली तक वो सिख एम्पायर का हिस्सा बन जाएं, वो नहीं बन पाई, बिकॉज सतलुज से नीचे Punjab जो प्रेजेंट डे इंडिया का Punjab है उसका भी एक बड़ा हिस्सा सतलुज के नीचे है, तो वो वाला हिस्सा maharaja ranjit singh के एम्पायर का हिस्सा कभी नहीं बन सका। So that treaty was treaty of Amritsar, 1809 में ये साइन हुई थी। Sutlej river was the boundary accepted. 1813 में एक और इंपॉर्टेंट चीज होती है, बरकज़े अफगान एक्सपीडिशन को ज्वाइन करते हैं maharaja ranjit singh, और ये एक्सपीडिशन कहाँ हो रही थी, ये कश्मीर रेड करने की कोशिश थी। अब बरकज़े ने क्या किया, maharaja ranjit singh को धोखा दे दिया और उन्होंने कश्मीर सारा रेड में जीत के maharaja ranjit singh की सपोर्ट के बाद सारा अपने पास रख लिया कश्मीर। लेकिन maharaja ranjit singh ने भी एक बड़ा, आ, बदला लिया उनके साथ, उन्होंने शाह शुजा को रेस्क्यू कर लिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, शाह शुजा। तो शाह शुजा को रेस्क्यू करके बरकज़े जो थे उनका क्या नुकसान हुआ। Shah Shuja was the brother of Zaman Shah. Zaman Shah एक अफगान किंग था जिसको निकाल दिया गया था एंड वो बरकज़े से भाग रहा था। सो इनको चाहिए था शाह शुजा और ज़मन शाह, लेकिन उसको अपने पास रख लिया maharaja ranjit singh ने। तो इस शाह शुजा को प्रोटेक्शन देने के चक्कर में इसके बदले में maharaja ranjit singh ने इससे मांगा कोहिनूर हीरा, द फेमस कोहिनूर डायमंड, जो Punjab से ही ब्रिटिश रानी के पास चला गया था। It was with maharaja ranjit singh क्योंकि उन्होंने इस कैंपेन में शाह शुजा को बचाया था। 1838 में एक ट्राइपार्टाइट ट्रीटी साइन होती है ब्रिटेन <clears throat> 1838 में एक ट्राइपार्टाइट ट्रीटी साइन होती है between the British and Shah Shuja, and third party कौन थी इसमें? वो थे maharaja ranjit singh. तो ब्रिटेन, शाह शुजा और maharaja ranjit singh, इन तीन पार्टीज के बीच में एक ट्रीटी साइन होती है 1838 में। इस ट्रीटी के तहत क्या फैसला हुआ? शाह शुजा को maharaja ranjit singh सपोर्ट करेंगे और ब्रिटेन भी सपोर्ट करेगा कि वो काबुल में सत्ता हासिल कर सकें। काबुल में राजा था दोस्त मोहम्मद, तो उसकी जगह पे ये चाहते थे कि शाह शुजा राजा बन जाए काबुल में। लेकिन maharaja ranjit singh को इसके बदले में क्या मिलेगा? इसके बदले में ये फैसला हुआ था कि जब शाह शुजा बन जाएगा राजा तो maharaja ranjit singh की बाउंड्री, उनकी टेरिटोरियल कंकेस्ट को वो मान लेगा। तो काबुल का जो राजा शाह शुजा जब बनेगा, he is going to accept कि maharaja ranjit singh जिस टेरिटरी पे रूल कर रहे हैं वो उनका अधिकार है। तो वहां पे maharaja ranjit singh की दोनों साइड की बाउंड्रीज जो हैं वो सेटल हो जाएंगी। एक तो ट्रीटी ऑफ अमृतसर से हो गई थी कि सतलुज नदी विल बी द बाउंड्री, और इस ट्राइपार्टाइट से लेफ्ट साइड भी हो जाएगी, तो सिख एम्पायर दोनों साइड से सेफ हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। यू कैन रिमेंबर जब 1799 में maharaja ranjit singh आए थे, लाहौर कैप्चर किया था, कांस्टेंट रेड हो रही थी। ahmad shah abdali हर कुछ साल बाद फिर से Punjab को रेड करता हुआ इंडिया में आ जाता था। So that was a problem. और इस टाइम पे maharaja ranjit singh की प्रायोरिटी ये क्यों ना हो कि दोनों साइड से Punjab के सिख एम्पायर को स्टेबिलिटी मिल जाए, बाउंड्री दोनों साइड के राजा मान ले मेरी। देन सिख एम्पायर, इसकी एडमिनिस्ट्रेशन की बात कर लेते हैं। चार प्रोविंसेस थे सिख एम्पायर के, लाहौर, कश्मीर, मुल्तान और पेशावर। हर एक प्रोविंस, हर एक स्टेट का जो हेड था उसको नजीम कहा जाता था। देन रंजीत सिंह की जो आर्मी थी, that was a strength of the empire. क्यों ब्रिटेन कोशिश ही नहीं कर रहा था कब्जे में लेने की? वन रीजन वाज बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी थी, सेकंड रीजन वाज आर्मी। इतनी स्ट्रॉन्ग आर्मी बनाने की maharaja ranjit singh कोशिश कर रहे थे कि one third of the total revenue, जितना भी रेवेन्यू स्टेट के पास आता था उसका वन थर्ड, एक तिहाई सिर्फ आर्मी के लिए जाता था। देन उनकी आर्मी को मॉडर्नाइज करने की कोशिशें बहुत फेमस हैं। They wanted to build army of European standards. अब ये वो टाइम है जब मैसूर, हैदराबाद, मराठाज ये सब ब्रिटेन से हार चुके हैं, बंगाल भी ब्रिटेन के कब्जे में आ चुका है। maharaja ranjit singh ने ये रियलाइज किया कि यूरोपियन स्टैंडर्ड्स जो हैं आर्मी के वो फॉलो करने पड़ेंगे। And he also hired French officers. तो उनकी जो आर्मी को ट्रेन करते थे उन्होंने उसके लिए फ्रेंच लोगों को, फ्रेंच ऑफिसर्स को भी हायर कर रखा था, like John Francois Allard, John Baptiste Ventura. ये दो फेमस नाम हैं जो फ्रेंच नेपोलियन की आर्मी के लिए लड़ा करते थे जब नेपोलियन हार गया था। उसके बाद maharaja ranjit singh ने इनको अपनी आर्मी को ट्रेन करने के लिए रख लिया और एक स्पेशल सिख आर्मी की यूनिट बनाई गई, फौज ए खास। दैट मीन्स एक खास फौज, एक खास army. This was created. Now Maharaja Ranjit Singh, he kept the empire Stable, prosperous, tolerant and there were no threats to his empire till he was alive. लेकिन 1839 27th ऑफ जून को maharaja ranjit singh की पैरालिसिस से डेथ हो गई। आफ्टर दैट Punjab एकदम इंस्टेबिलिटी में चला गया, क्योंकि इनकी डेथ के बाद एक तो कोई अच्छा सक्सेसर नहीं मिल पाया। You will see there were a lot of successors after Maharaja Ranjit Singh, Kharak Singh, Nau Nihal Singh, Sher Singh, Tara Singh, Multana Singh, Kashmira Singh, Pishaura Singh and finally last ruler जिनको हम द ब्लैक प्रिंस भी बुलाते हैं, दलीप सिंह। तो एंग्लो सिख वॉर्स हुई, maharaja ranjit singh नहीं रहे थे, बहुत इंस्टेबिलिटी हो गई थी Punjab के अंदर। रूलर्स एक के बाद एक असैसिनेट किए जा रहे थे, डिफरेंट फैक्शंस, डिफरेंट नोबल्स जो अलग-अलग कम्युनिटीज के भी थे, they also wanted to rule, everybody wanted to rule Punjab. तो इतनी इंस्टेबिलिटी ब्रिटेन के लिए सेफ नहीं थी। ब्रिटेन को अपने बॉर्डर्स स्टेबल चाहिए थे, ब्रिटेन को रिस्क नहीं लेना था कि आगे से रशिया या अफगान रेडर्स दोबारा से उनके एम्पायर को थ्रेटन करना स्टार्ट कर दें। तो फाइनली अंग्रेजों और सिख एम्पायर के बीच में लड़ाई स्टार्ट हो गई। एंग्लो सिख वॉर 1845-46 में पहली होती है and second Anglo Sikh war it happened in 48-49 and after this Punjab was captured by Britain. तो ये हैं हमारे last Maharaja Dalip Singh, a very popular figure in Punjab. इन पे अभी रिसेंटली भी मूवीज बनी हैं, Black Prince, and this movie was not made for India और Punjab, ये एक हॉलीवुड मूवी बनी थी। So he was the last ruler, he was a minor जब Punjab हार गया एंग्लो सिख वॉर्स में, इनको उठा के ब्रिटेन ले गए। वहां पे कोहिनूर हीरा भी ब्रिटिश एम्पायर ने रख लिया and some very sad things happened, like इनको कन्वर्ट करवा दिया गया, इनको क्रिश्चियनिटी के अंदर कन्वर्ट करवा दिया, which was absolutely ridiculous. So the last Sikh empire का prince Dalip Singh, he was a minor taken to Britain, he was converted, but after that he started realizing his identity कि ये Punjab से दूर हैं और इनका असल घर Punjab है। इनकी mother Rani Jinda, she was also not with him and he sent letters to his mother. वो भी ब्रिटिश एम्पायर रख लिया करता था, वो लेटर्स इनकी माँ तक नहीं पहुंचते थे। एक या दो बार सिर्फ ये अपनी माँ से मिल पाए, माँ जो maharaja ranjit singh की ही एक बीवी थी। And then after that there is no you know clarity कि इनके डिसेंडेंट्स आज कौन हैं। इनकी कुछ यूरोपियन वाइफ्स थी। After that he had some kids, but a lot of people they claim that we are the descendants of Maharaja Ranjit Singh. There is no clarity on that. So that was a story of Maharaja Ranjit Singh Sher-e-Punjab और कैसे उनकी 1839 में हुई डेथ के बाद Punjab भी, जो एक लास्ट मेजर पावर थी जिसको ब्रिटेन ने कैप्चर किया, Punjab भी ब्रिटिश एम्पायर का एक हिस्सा बन गया। So that is it and hopefully Britain Kohinoor हीरा वापस इंडिया को कर देगा।
लेकिन वो किस Punjab के पास जाएगा ये भी एक सोशल मीडिया पर बहुत गहरी डिस्कशन है सभी पंजाबियों के बीच में। The Pakistani Punjab also claims the Kohinoor Heera, हालांकि they are not able to keep the statue of Maharaja Ranjit Singh safe. So for more such videos you can subscribe to our channel and see you in the next video. Have a good day.